Hello everyone, इससे पिछले वाले वीडियो में हमने डी टी एफ एस की प्रॉपर्टी पे बात की थी। अब उससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, हमें एक्स एन दे रखा, एक्स एन दे रखा है यानी discrete signal दे रखा है। अब हमसे ये क्वेश्चन पूछेंगे क्या क्या, find the average average value का हो या डी सी वैल्यू का हो, डी सी वैल्यू पूछिए signal की, ठीक है। और दूसरे में पूछेगा which of the following are equal to the C one, C one के इसमें से कौन कौन से इक्वल होंगे, ठीक है। मैं इसको बताने वाला हूँ शॉर्ट ट्रिक से कितनी जल्दी कर सकते हैं। तो पहले वाला देखते हैं, हमसे पूछी गई है एवरेज वैल्यू। एवरेज वैल्यू क्या होती है, आ, आ, जो सी जीरो होती है वही क्या होती है, एवरेज वैल्यू होती है हमारी। हमें पता सी के जो होता है क्या होता है, one by n summation over a period बात करते हैं हम, एक्स एन ई की power minus j two pi by n k n, e की power j omega naught k n होता है ना, ओमेगा नोट की वैल्यू कितनी होती है टू पाई बाई एन, ठीक है। और ये एवरेज वैल्यू जो होती है क्या होती है, सी जीरो पे होती है, के इक्वल्स टू जीरो पे होती है, यानी सी जीरो पे अगर मैं के इक्वल्स टू जीरो लगाऊंगा तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, one by n over a period x n, k equals to zero लगाओ तो ई की पावर जीरो हो जाएगा जो कि वन आ जाएगा। तो कहने का मतलब है सारे उस पीरियड में जितने भी एलिमेंट होंगे उनका सम कर देना डिवाइड बाय इट्स पीरियड, ये तो करना है। तो सी जीरो की वैल्यू होगी क्या होगी यहाँ पे, one by n summation n equals to over a period, मैंने ऐसे करके सिखाया, ठीक है, एक्स एन। तो ओवर ए पीरियड कोई भी एक पीरियड पकड़ो, आप आप पीरियोडिक पता लगाना, कोई भी एक जगह से पकड़ लो जहां से, चलो यहाँ पे टू वैल्यू आ रही है, टू जाके आके कहाँ पर आ रही है, यहाँ पे आके कोई भी एक वैल्यू पकड़ लो, यहाँ से पकड़ लो यहाँ तक पकड़ लो, माइनस वन से फोर या माइनस टू से लेकर थ्री तक, ठीक है। एक भी जा, एक वैल्यू पकड़ लेते हैं, फिर देखते हैं वो वाली वैल्यू कहाँ पे आके आ रही है, ठीक है। उसका ही मतलब होता है पीरियोडिक। तो जीरो से लेकर फाइव फाइव पर आ रहा तो पीरियड कितना हो गया इसका, फाइव माइनस जीरो यानी फाइव आ गया, एन की वैल्यू आ गई फाइव। तो अब इसको करना पूरे पीरियड पर क्या कर देंगे, सारे एलिमेंट को ऐड कर देते हैं। इसका मतलब क्या हो जाएगा, वन बाई एन। अगर मैं मैंने कहाँ से स्टार्ट किया है, ये क्या एन इक्वल्स टू जीरो कहाँ तक गया, एन इक्वल्स टू फाइव तक, है ना, ऐसे ही सिखाया था मैंने। तो अब फॉर्मूले हम कहाँ से लिखेंगे, जहाँ से स्टार्ट करते हैं उससे एक कम तक, ये होता है ना फॉर्मूला एन माइनस वन, ठीक है, एक्स एन, इस टाइप से सिखाया मैंने, ऐसा कभी गलती नहीं होगी, ठीक है। एन की जगह है फाइव, यहाँ पे लगा दो, एन इक्वल्स टू जीरो से कहाँ तक आ जाए, five minus one four x n, तो वन बाई फाइव। तो इसको ओपन कर लो, कितना हो जाएगा, x of zero, x of one, x of two, x of three और एक्स ऑफ फोर। यहाँ तक आ गई बात समझ। तो सी ऑफ जीरो कितना आ गया, एक्स ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी है टू, नेक्स्ट देखो एक्स ऑफ वन की वैल्यू कितनी है minus two, x of two की वैल्यू कितनी है minus one, x of three की वैल्यू कितनी है जीरो, और एक्स ऑफ फोर की वैल्यू कितनी है वन। तो ये कितना आ गया, इस वन से ये वन कैंसिल, टू से टू कैंसिल, ये आ गया कितना जीरो, ठीक है। तो एवरेज वैल्यू जो होगी हमारी इस signal की क्या होगी, जीरो होगी, यानी डीसी वैल्यू जो होगी कितनी होगी, जीरो होगी, ठीक है। तो करना क्या जाता है डीसी में, डीसी वैल्यू निकालने के लिए पीरियड पकड़ो, उसमें पीरियड को पहले देखना कहाँ से स्टार्ट करना, उससे जहाँ तक ले आ रहे हैं ना पीरियड जहाँ पे है वो एक कम कर देनी है वैल्यू, यहाँ पे एक कम कर दी ना हमने, ठीक है। उसके फिर पीरियड से डिवाइड कर देते हैं उन सारी वैल्यू को जोड़ के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो मैंने पिछले उसमें पहले वीडियो में बताई थी short trick, which of the following are equal to the exponential series Fourier coefficient C one. C one के कौन कौन इक्वल है हमें पता, जनरल फॉर्म में सिखाई थी सी के जो होता है किसके इक्वल होता है, C K plus M N के, जहां पे एम होता है हमारा क्या, इंटीजर, ठीक है, ये होता है हमारा इंटीजर। हम क्या करते हैं एम की वैल्यू ही निकालते हैं। तो यहाँ पे देखो सी वन दे रखा यानी के की जगह तो वन दे रखा, तो यहाँ पे k plus k plus M N है ना, कितना दे रखा है यहाँ पे वन दे रखा है, यहाँ पे ये वाला के कितना दे रखा वन दे रखा, बाकी का मैंने एज it is उतार दिया। अब बस इस वाले के पे देखेंगे किस पे ये डिवाइड होगा, एन की एन का वैल्यू कितना है। अब एन का वैल्यू पता लगाना जरूरी है। यहाँ पे पीरियड दे रखा है क्या हमें, पीरियड की बिल्कुल दे रखा है, एन इक्वल्स टू फाइव है, ठीक है, एन इक्वल्स टू फाइव हमें गिवन है। तो यहाँ अगर जब मैं फाइव लगाऊंगा तो मेरा यहाँ क्या बन जाएगा, के प्लस फाइव एम बराबर वन। तो यहाँ से बस एम की वैल्यू निकाल लो, एम बराबर कितना आ गया one minus k upon five, ठीक है। अब के की डिफरेंट वैल्यू दे, देखनी है मैं चेक चेक करके, और कुछ नहीं करना, ये देखना कि कौन सी के की वैल्यू पे ये डिवाइड हो जाएगा, उसके बाद ये हमारा क्या बन जाएगा, काम बन जाएगा, ठीक है। तो अब सोल्व करना शुरू करते हैं। पहला दे रखा कि इसने नाइन, तो के की जगह नाइन दे रखा, अगर एम की वैल्यू इंटीजर आ गई है ना ये वाले कोएफिशिएंट रख के, तो वो डिवाइड मतलब सी वन का कोएफिशिएंट होगा नहीं नहीं, ठीक है। मैंने पहले वीडियो में तो इतने बड़े बड़े सिखाए थे। यहाँ पे देखो पहले सी नाइन के लिए चेक करो, when k equals to nine, ठीक है, मैं पहले वाले के लिए चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा एम इक्वल्स टू, देखो यहाँ पे one minus nine by five, तो ये क्या इंटीजर आएगा क्या, ये माइनस एट बाई फाइव आएगा, ये क्या होगा इंटीजर नहीं होता, ठीक है।
जेड से रिप्रेजेंट करते हैं इंटीजर को। तो minus eight by five integer तो होता नहीं है, इसका मतलब सी वन तो इसका कोएफिशिएंट, ये सी नाइन तो सी वन का कोएफिशिएंट सी फाइव नाइन तो होगा नहीं, ठीक है, पहला काम। नेक्स्ट, अभी देखो इसको इन वालों को सिखाऊंगा, चलो इनके लिए दो कॉलम छोड़ देते हैं, इन वालों को देखते हैं जब तक। सी माइनस वन, इस बार के के की वैल्यू कितनी दे रखी है, माइनस वन, के की जगह माइनस वन लगाओ तो कितना हो जाएगा यहाँ से one minus one by five, m की वैल्यू कितने आ गई टू बाई फाइव, ये भी क्या है इंटीजर नहीं होता, टू बाई फाइव इंटीजर थोड़े होता है, यानी इसका इसका मतलब क्या हो गया, ये भी इस इसका सी वन का क्या होगा कोएफिशिएंट नहीं होगा, ठीक है, सी वन के इक्वल नहीं होगा, तो ये भी गलत हो गया। सी इलेवन पर चेक करते हैं, यानी के की वैल्यू कितनी हो जाएगी इस बार इलेवन, तो यहाँ से एक एक सेकंड में हम चेक कर सकते हैं बहुत जल्दी जल्दी वहाँ पे, तो कितना आ जाएगा यहाँ से one minus eleven by five, यानी कितना आ गया माइनस का दस बटे फाइव, तो m की वैल्यू कितना आ गई माइनस, तो दो तो इंटीजर में आता है, ठीक है, इंटीजर में आता है तो सी ई तो ठीक है हमारा। अब इन दोनों को और पता लगाना है, तो ये क्या दे रखा है कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, हमें पता है अगर signal हमारा कैसा हो रियल हो तो हमारा काम बन जाता है। कैसे, देखो पहले signal हमारा रियल है, यानी सारी वैल्यू हमें रियल मिल रही है, देखो हर पॉइंट पे, ऐसा तो है ना कोई कहीं पे जे जे आ रहा हो, कहीं पे जे दिख रहा है क्या, नहीं है, अगर नहीं है तो हमारा क्या signal क्या है रियल है, ठीक है। अगर signal रियल होता है तो उस केस में क्या होता है, सी के जो होता है किसके इक्वल होता है, सी माइनस के के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के, ठीक है, ये होता है। यहाँ पे देखो अगर मैं के की जगह फोर लगा दूं तो ये क्या आ जाएगा, सी फोर इक्वल हो जाएगा सी माइनस फोर के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के, यानी अगर मैं सी फोर को पता लगा लूँ, अगर सी फोर इक्वल बैठता है तो सी माइनस फोर का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट भी इक्वल हो जाएगा सी वन के। तो चेक करते हैं इस बार, तो when k equals to four, ठीक है, के इक्वल्स टू फोर है, के इक्वल्स टू फोर है तो कितना हो जाएगा वन माइनस एम की वैल्यू के की जगह लगा फोर बाय पाँच, ये हो जाएगा माइनस थ्री बाय फाइव। क्या ये इंटीजर होता है क्या, नहीं होता इंटीजर, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा ये भी गलत। अगले वाले अब चेक करते हैं, ऐसे ही इस ये किसके इक्वल आ जाएगा, इसमें लगाओ इस वाले में सी के बराबर, क्योंकि हमारा signal को आ, क्या रियल है, मैंने प्रॉपर्टी पढ़ाई थी वहाँ पे यही पता सिखाया था। अगर मैं के की जगह सोलह रख दूँ तो मुझे यही मिल जाएगा जो है, तो मुझे इसका मतलब इस बार अगर मेरा सी सिक्सटीन इक्वल आ गया और सी वन के, तो सी सिक्सटीन किसके भी इक्वल होगा, सी माइनस सिक्सटीन के कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के। तो चेक कर लो, when के इक्वल्स टू कितना, के इक्वल्स टू अगर मेरा सोलह है तो मेरा एम की वैल्यू कितनी आएगी, वन माइनस कितना सोलह बटे पाँच, यानी कितना आ गया माइनस के पंद्रह बटे पाँच, और m कितना आ गया यहाँ से माइनस थ्री। ये तो क्या होता है इंटीजर होता है भाई साहब, अगर ये इंटीजर है तो इसका मतलब क्या हो गया, ये ठीक होना चाहिए, ठीक है। तो हमसे पूछेगा इनमें से कौन कौन से सी वन के इक्वल थे, तो सी माइनस सिक्सटीन का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट इक्वल था और सी इलेवन का। तो एग्जाम में जब आएगा तो क्या करना है, एकदम शॉर्ट ट्रिक से बस करते चले आना, आ, जो के प्लस एम एन है, हमें पीरियड गिवन होगा वहाँ से, जो के वो चीज़ वो वाला नंबर है जिस पे जिसके वो इक्वल पूछ रहा है कि होगा या नहीं होगा, ठीक है। और ये वन कौन सा नंबर है जिसके इक्वल पूछ रहा है वो, ठीक है, ये वो वाला के है। तो I hope ये आपको समझ आया होगा, ठीक है। फिल फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइप के हम क्वेश्चन लेकर आएंगे, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, ओके, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इसी इसी टाइप के हम क्वेश्चन काफ़ी करने वाले हैं, ठीक है। डिस्क्रीट पे नहीं हुए क्वेश्चन अभी ज़्यादा, तो ऐसे ही कवर करेंगे हम, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, ओके, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।